हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम लोगों को वर्ड प्रॉब्लम्स के बारे में भी बात करनी है और थोड़े बहुत ऐसे कंडीशन के बारे में बातें करनी है जिसके अंदर हम लोग कुछ x की टर्म्स के बारे में आंसर निकालेंगे QUADRATIC EQUATION बना के। तो ऐसे बहुत टाइप के क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे, ठीक है। आपके एनसीईआरटी में तो दो तीन क्वेश्चन ही है, लेकिन उसमें आ, क्या नाम है, आर डी शर्मा में, आर डी शर्मा में काफी सारे इसके क्वेश्चन टाइप्स मिल जाएँगे। कुछ टाइप करने हैं, कुछ टाइप नहीं करने हैं, क्योंकि आर डी शर्मा में कुछ टाइप ऐसे हैं जो इलॉजिकल है, उसका कोई लेना देना है नहीं, ठीक है। तो इस वजह से बच्चों अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को क्या करना है कि कुछ ऐसे क्वेश्चन भी करने हैं जिसे हम सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन भी आज मैं कराने जा रहा हूं। तो जरा एक दो क्वेश्चन देखो, जैसे थर्ड का फर्स्ट पार्ट देखो आप। ये बच्चों सिंप्लीफाई वाले क्वेश्चन होते हैं। कौन से वाले क्वेश्चन होते हैं? Simplify. X minus one by x is equal to three, और कह रहा है x zero के बराबर नहीं है, x zero के बराबर नहीं है, नहीं है तो नहीं है, कोई बात नहीं जी, हम इसको किसी ना किसी के बराबर कर देंगे। कैसे करेंगे देखिए। चलो इसके नीचे कुछ नहीं है तो बच्चों वन, x की मल्टीप्लाई इससे एक्स स्क्वायर, वन की मल्टीप्लाई इससे माइनस वन, नीचे को नीचे से x is equal to three upon one. फिर वन की मल्टीप्लाई इससे तो ये आ जाएगा x square minus one, x की मल्टीप्लाई इससे तो ये आ जाएगा थ्री एक्स। थ्री एक्स इधर प्लस का है, इस तरफ आके क्या बन जाएगा माइनस का माइनस वन बराबर जीरो। क्या हम इसका फैक्टर बना सकते हैं? हम इसका फैक्टर नहीं बना सकते, हम इसका फैक्टर नहीं बना सकते, ठीक है। अगर आप कोशिश भी करोगे तो वन वन जा वन बनेगा, ठीक है। तो अब बोलोगे कि सर ये क्या बात कर रहे हो आप, हैं, जब फैक्टर बना ही नहीं सकते तो क्यों सिखा रहे हो, और जब फैक्टर बन ही नहीं सकता, जब फैक्टर बन ही नहीं सकता तो आप पढ़ा क्यों रहे हो हमें। फैक्टर बन सकता है, फैक्टर बन सकता है, लेकिन बच्चों थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। फैक्टर बन सकता है लेकिन थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। किस चीज का इंतजार? डिस्क्रिमिनेट मेथड का। अच्छा अब बोलोगे सर आपको कैसे पता चल गया कि इसका, इसका जो फैक्टर है, जो इसका गुणनखंड है वो नहीं बन सकता, आपको पता कैसे चला? तो लो जी बताते हैं। देखो बच्चों एक्स स्क्वायर के आगे क्या दिखाई दे रहा है मुझे? वन। तो वन की वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन ही आएगा यार, वन इंटू वन वन, और इसका फैक्टर भी बना दोगे हद से हद तो क्या बनेगा? वन का फैक्टर क्या बनेगा? वन वन, ये तो यानी वन और वन। अगर इसे ऐड करोगे तब भी टू आएगा, माइनस वन माइनस वन करोगे तब भी माइनस टू आएगा। तो क्या किसी भी हाल में थ्री के बराबर पहुँच रहा है? नहीं पहुँच रहा है। लेकिन क्या हम इसको QUADRATIC EQUATION नहीं कहेंगे? QUADRATIC EQUATION तो है। क्यों? क्योंकि QUADRATIC EQUATION कौन होती है? जिसके हाईएस्ट पावर, जिसके वेरिएबल के हाईएस्ट पावर टू हो। तो भाई वेरिएबल के हाईएस्ट पावर टू है तो QUADRATIC EQUATION तो है, लेकिन फैक्टर नहीं बना पाएँगे। तो नहीं बना पाएँगे तो क्या करना पड़ेगा? बस बच्चों वर्ड प्रॉब्लम के बाद एक कंडीशन आती है डिस्क्रिमिनेट मेथड, विविधकर विधि, बस उसका इंतजार करना होगा, चुटकियों में सॉल्व करके रख दूँगा सारा, ठीक है। अभी फिलहाल आप इसको यहाँ तक नोट कर लो, इसको आपको 4.4 जब करवाऊं, सॉरी 4.3 जब करवाऊँगा तो वहाँ पे इसे सॉल्व करके दिखा दिया जाएगा। जल्दी नोट करो इसे, फिर इसका अगला क्वेश्चन करेंगे हम, जल्दी करो, नोट कीजिए। चलो मिटा दूँ, ठीक है, क्रॉस मल्टीपल था। चलिए देखेंगे अब बच्चों, ये देखो थर्ड का सेकंड पार्ट, वन अपॉन में x plus four minus one upon में x plus seven, sorry x minus seven is equal to eleven by thirty. अब कह रहा है कि x की वैल्यू ना ही माइनस चार है और x की वैल्यू ना ही सात है, ये लिखा हुआ है, इसके साइड में लिखा हुआ है कि x is not equal to minus four और सेवन, ये बात लिखी हुई है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो अगर मैं यहाँ पे माइनस चार रखूँगा तो ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे सात रखूँगा तो भी जीरो हो जाएगा, तो यानी माइनस चार और सात को छोड़ के कुछ भी वैल्यू आ सकती है। तो चलो ठीक है, सॉल्व करते हैं। क्या करेंगे, इस पूरे को इससे मल्टीप्लाई x माइनस सेवन, इस पूरे को इससे मल्टीप्लाई, बीच में माइनस एक्स प्लस फोर, नीचे की मल्टीप्लाई नीचे से, तो x plus four x minus seven बराबर ग्यारह बटा तीस। सॉल्व करेंगे, x माइनस सात माइनस एक्स माइनस चार, अंदर मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, अंदर मल्टीप्लाई माइनस का सात एक्स, अंदर मल्टीप्लाई प्लस का चार एक्स, अंदर मल्टीप्लाई माइनस का सात चौक अट्ठाईस, ग्यारह बटा तीस, एक्स से एक्स कैंसिल, ठीक है, माइनस का सात और माइनस का चार, माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस का इलेवन, नीचे बचा एक्स स्क्वायर, सात में से चार जाएगा माइनस का three x minus twenty eight is equal to eleven upon में थर्टी। जिस तरह नीचे से नीचे कट सकता है उस तरह ऊपर से ऊपर इलेवन कट सकता है कि नहीं, इनकी जगह पे वन और वन बच जाएगा, मतलब minus one upon x square minus three x minus twenty eight और वन अपॉन में थर्टी। सही बात है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, तो तीस को इससे करोगे तो माइनस का तीस, एक से करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सही बात है। माइनस का तीस उठा के वहाँ ले जाओ, जीरो बराबर x square minus three x minus अट्ठाईस, माइनस का तीस इधर आके प्लस का तीस, अब इसको सही से सॉल्व करके लिख लो। एक्स स्क्वायर माइनस तीस, तीन एक्स, तीस में से अट्ठाईस गया, प्लस का दो बराबर जीरो। अब ये मत कहना जीरो इस तरफ था वहां कैसे चला गया, तो इस तरीके से हम पलट के लिख सकते हैं, ये बात आप अच्छे से जानते हैं सभी बच्चे, ठीक है। चलिए अब फैक्टर बनाना है, तो इसके आगे क्या है वन, इसके आगे क्या है और लास्ट में क्या है टू, तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो टू और वन आ गया। देखो टू और वन थ्री होते हैं कि नहीं होते हैं? बिल्कुल होते हैं। और थ्री कैसा चाहिए मुझे? माइनस का, तो दोनों माइनस के लेंगे, माइनस का टू एक्स माइनस का एक्स प्लस टू बराबर जीरो। दोनों में क्या कॉमन आ रहा है? एक्स, एक्स माइनस टू। इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा तो वन लेंगे, लेकिन एक्स मुझे कैसा चाहिए? प्लस का, तो माइनस जबरदस्ती कॉमन, तो माइनस जब जबरदस्ती कॉमन लूंगा तो एक्स वापस प्लस का और टू किसका बन जाएगा? माइनस का। तो x minus two x minus one बराबर जीरो। अब एक बार इसको जीरो के बराबर, एक बार इसको जीरो के बराबर, माइनस टू प्लस टू हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन हो जाएगा। लो जी, तो x का आंसर वन और क्या आ गया? टू आ गया। करो, है ना आसान? बस हमें क्या करना था बच्चों इसमें, हमें इसे सिंप्लीफाई करना था। क्या करना था? सिंप्लीफाई। जल्दी नोट करो, सिंप्लीफाई करो। हो गए बच्चों? चलो देखते हैं अब आगे। इस टाइप के आर डी शर्मा में आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, आपको वहां से करना है ये, और जो डाउट रहे तो मुझे भेजना, फिर देख लेंगे, ठीक है। चलो नोट कर लिया होगा आपने ये, आगे करता हूँ। हाँ जी, अब शुरू कर रहा हूं मैं वर्ड प्रॉब्लम। सिंप्लीफाई तो मैंने सिखा दिया कि आखिरकार सिंप्लीफाई हम कैसे करते हैं, ठीक है। तो वर्ड प्रॉब्लम कैसे किया जाए इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चन दिखेंगे आपको वर्ड प्रॉब्लम के अंदर, ठीक है।
हम्म क्वेश्चन नंबर फोर से शुरू है और इलेवन तक है वर्ड प्रॉब्लम्स। ये तो करेंगे ही, प्लस और भी कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो भी करवाऊँगा। ये मत सोचना सिर्फ एनसीईआरटी करा के ही छोड़ने वाला हूँ। पहला देखो, the sum of the reciprocal of Rahman's age three years ago and five years from now is one by three, find the present age. चलो भाई, कह रहा है एक रहमान नाम का लड़का है और कह रहा है कि अगर आज की एज से तीन साल पहले और आज की एज से पांच साल बाद का रेसिप्रोकल का उल्टा आपस में ऐड कर दिया जाए तो उसका आंसर एक बटा तीन आता है, वन बाय थ्री आता है। तो बताओ प्रेजेंट एज क्या है, बताओ प्रेजेंट एज क्या है। अब आप लोग कहोगे कि सर इसमें तो हम उस हिसाब से भी कर सकते हैं जैसे टू वेरिएबल्स वाले में किया था। तो मेरे प्यारे बच्चों आप यहां पे वैसे नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? देखो पहले जब हम लोग एज वाले क्वेश्चन करते थे तो हमेशा दो लोग होते थे, जैसे जैकब और उसका बेटा, नूरी और सोनू थे ना, दो लोग। लेकिन यहाँ पे रहमान क्या है, अकेला है। रहमान को अकेले ही अपने एज के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ठीक है जी, ऐसी सिचुएशन में हम लोग QUADRATIC EQUATION करते हैं। करने को मैं इससे भी कर दूंगा टू वेरिएबल से, लेकिन QUADRATIC EQUATION से करोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, छोटा हो जाएगा थोड़ा। तो हमें भाई प्रेजेंट एज निकालनी है, तो लिखेंगे लेट, फोर्थ क्वेश्चन है, let the present age of किसके भाई, रहमान। रहमान की प्रेजेंट एज क्या मान लेंगे, एक्स ईयर। माना रहमान की वर्तमान आयु, ठीक है जी, एक्स ईयर्स। अब क्या है बच्चों, एंड हाँ जी, अब तो क्या करना है, now according to question, प्रश्नानुसार याद होगा क्या लिखेंगे, three years ago, according to question three years ago and five year later, five years later the sum of, the sum of, uh, the sum of, hmm, क्या लिखा हुआ है, एक मिनट बच्चों इसमें देख लेता हूँ जरा, लैंग्वेज लिखी हुई है। The sum of the reciprocal, reciprocal of his age, of his age, ठीक है, क्या लिखेंगे, उसकी आयु, उसकी आयु के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का योग पिछले, पिछले तीन साल और पाँच साल बाद का, पाँच साल बाद का, ठीक है जी। चलिए निकालते हैं नाउ। हाँ जी, तो देखो अभी एज कितनी है x, तो तीन साल पहले कितनी होगी, ठीक है। या एक काम करता हूं यार, इतना लफड़ा पालने की जरूरत क्या है, इतना लफड़ा पालने की जरूरत क्या है, हम इतने झंझट लिख रहे हैं, और आसान लैंग्वेज में लिख सकते हैं। ये लिख लो सीधी बात, उसने क्या बोला है, तीन साल बाद उसकी एज और पांच साल पहले उसकी एज, ठीक है, वो, अ, तीन साल पहले उसकी एज, पांच साल बाद, तो लिख लो according to question three years ago, three years ago Rahman's age, Rahman's age सबसे बढ़िया, रहमान्स एज, ठीक है भाई। तीन साल पहले रहमान की आयु, अगर बच्चों अभी एक्स साल का है तो तीन साल पहले कितने साल का होगा, एक्स माइनस तीन का होगा कि नहीं होगा, जल्दी बता दो। अरे भाई अगर आप लोग अभी दस साल के हो तो तीन साल पहले कितने साल के थे, सात साल के थे। अगर अभी आप लोग पंद्रह साल के हो तो तीन साल पहले कितने साल के थे, बारह साल के थे। माइनस कर दो, बस बात खत्म, ठीक है। रहमान की तीन साल पहले आयु, तीन साल पहले, पहले आयु, ठीक है जी। चलो नाउ अब क्या है, five year ago, five years ago Rahman's age. हाँ भाई, अगर अभी एज एक्स साल है तो पांच साल बाद कितनी होगी, पांच साल बाद कितनी होगी, एक्स प्लस फाइव ईयर्स, कितनी होगी, एक्स प्लस फाइव ईयर्स। हाथ डालो उसको, छोड़ दो, छोड़ दो, ठीक है, देख लो एक्स प्लस फाइव ईयर्स, पांच रहमान, रहमान की पांच साल बाद आयु, पांच साल, पांच साल बाद आयु, तो बच्चों पांच साल बाद कितनी आयु हो गई, एक्स प्लस पांच। नाउ अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप जानते हो क्या कह रहा है, इसकी आयु का उल्टा जोड़ना है हमें, उसने खुद ही बोल दिया है the sum of reciprocal of his age, ठीक है, मतलब इसके एज का रेसिप्रोकल, यानी अगर ये x माइनस तीन है तो यहां पे क्या बन जाएगा, वन अपॉन में x माइनस थ्री, अगर यहाँ पे ये x प्लस फाइव है तो ये क्या बन जाएगा, वन अपॉन में x प्लस फाइव। अब इन दोनों का आपस में क्या करना है, सम, और जब सम कर देंगे तो एज की वैल्यू किसके बराबर आ रही है, वन बाय थ्री। ये किसने बोला है, क्वेश्चन ने बोला है। क्वेश्चन ने कहा है कि आज से तीन साल पहले की जो एज है और आज से पांच साल पहले की जो एज है उसका उल्टा आपस में जोड़ोगे। उल्टा क्या भाई, जिसके नीचे कुछ नहीं होता वन होता है, तो इसको जब पलट दोगे तो क्या बन जाएगा ये, इसके नीचे कुछ नहीं है तो क्या होगा वन, इसको पलट दोगे तो क्या बन जाएगा ये। अब कह रहा है कि दोनों के उल्टे वाले एज को आपस में ऐड कर दो, तो चलो जी कर दिया। करने के बाद रिजल्ट क्या आ रहा है वन बाय थ्री। कहां पे लिखा हुआ है, कहां पे लिखा हुआ है, बुक में। तो बस बात खत्म। हम सॉल्व करेंगे इसको, इसको इससे करेंगे x प्लस फाइव, इसको इससे करेंगे x माइनस थ्री, नीचे को नीचे से करेंगे x minus three x plus five, और ये वन बाय थ्री। अब क्या हो जाएगा, x plus x two x, पांच में से तीन गया दो, अंदर मल्टीप्लाई, x की x से एक्स स्क्वायर, x की फाइव से फाइव एक्स, थ्री की x से माइनस का थ्री एक्स, थ्री की फाइव से माइनस का फिफ्टीन बराबर वन बाय थ्री। अब थ्री को इससे और इस पूरे को इससे, यह एक काम करो अभी छोड़ो, पहले और छोटा कर लो, और छोटा कर लो, टू एक्स प्लस टू ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर, पांच में तीन गया दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर एक बटा तीन। अब तो कर सकते हो इसको इससे, इसको इससे, क्या बनेगा बच्चों, ये बनेगा थ्री इंटू में टू एक्स प्लस टू बराबर वन से मल्टीप्लाई होके तो सेम रहेगा, कभी चेंज नहीं होता वन से मल्टीप्लाई, तो ये होगा six x six x square two x minus पंद्रह, सबको उठा के वहां ले जाओ, x square two x minus पंद्रह minus six x minus six. पता है ना क्यों होगा माइनस, क्योंकि प्लस की चीज है। तो इसको इधर लिख दो, एक्स स्क्वायर छह में से दो गया माइनस का चार, माइनस पंद्रह माइनस छह माइनस का इक्कीस बराबर जीरो। क्या करना है, फैक्टर बनाना है। कैसे, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, और ये लास्ट वाला ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का फैक्टर क्या बनेगा थ्री सेवन सेवन वन। बीच में क्या चाहिए मुझे, फोर चाहिए, तो अगर मैं सेवन में से थ्री माइनस करूंगा तो फोर आएगा, लेकिन मुझे फोर चाहिए कैसा, माइनस का, तो बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर प्लस, यही सीखा है हमने बचपन से। और इक्कीस को मैं सेवन इंटू थ्री तो लिख ही सकता हूं, क्या कॉमन आया इसमें, एक्स, एक्स माइनस सेवन, क्या कॉमन आया इसमें, थ्री एक्स माइनस सेवन, तो बस x minus seven x plus three बराबर जीरो, एक्स माइनस सेवन को जीरो के बराबर, एक्स प्लस थ्री को जीरो के बराबर, ये माइनस सेवन इधर आके प्लस और ये प्लस थ्री इधर आके माइनस। तो बताओ दोनों में से रहमान की एज कौन सी है? भाई रहमान की एज है सेवन वाली, ये हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि क्या कभी एज माइनस में जा सकती है? कभी नहीं जा सकते। हम कभी बोलते हैं कि मैं माइनस तीन साल का हो गया या मैं माइनस पचास साल का हो गया, कभी नहीं बोलते, ठीक है। हमेशा एज बढ़ती है, एज घटती कभी नहीं है। तो ये माइनस थ्री नहीं होगा, सेवन। तो इसका मतलब आप बोलोगे the present age of Rahman is seven year, ठीक है। लिखो, नोट करो।
नोट करो, है ना आसान क्वेश्चन, करो। इसके बाद बच्चों हम लोग इसको फटाफट नोट कर लो आप सब। चलो बच्चों, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद इसका। हाँ जी प्यारे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखिए आप फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहे भाई? एक क्लास टेस्ट हुआ जिसमें एक शेफाली नाम की लड़की मैथ में और इंग्लिश में मार्क्स लेकर आई, मैथमेटिक्स में और इंग्लिश में मार्क्स लेकर आई, कितनी? थर्टी। भाई थर्टी मार्क्स लेकर आई। अब वो कह रही है कि अगर उसके मैथ में दो मार्क्स ज्यादा होते और इंग्लिश में तीन मार्क्स कम होते तो उनका मल्टीपल टू हंड्रेड टेन होता। अगर इंग्लिश में दो मार्क्स ज्यादा, सॉरी मैथ में दो मार्क्स ज्यादा होते और इंग्लिश में तीन मार्क्स कम होते तो उनका मल्टीपल, मैथ के मार्क्स का और इंग्लिश के मार्क्स का मल्टीपल टू हंड्रेड टेन होता। तो बताओ दोनों सब्जेक्ट में मार्क्स कितने हैं? तो देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, कितना सिंपल क्वेश्चन है। अच्छा अब बच्चों आपने थर्ड चैप्टर पढ़ रखा है, इस वजह से आपके दिमाग में पहला शब्द ये घूमेगा कि भाई let the, let the marks obtained in maths X and the marks obtained in, किसमें भाई, इंग्लिश वाई। आप तुरंत एक्स और वाई पे पहुँच जाओगे। लेकिन बच्चों एक्स और वाई ना यहाँ पे यूज करना इतना फ्रूटफुल नहीं होता, इतना अच्छा नहीं होता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप लेट, लेट नहीं कर सकते, कर सकते हो, लेकिन जहाँ पे तब लेट करना चाहिए जब हमारा काम अब चल ही नहीं रहा है। लेकिन अगर हमारा काम चल रहा है एक ही वेरिएबल से तो हम उससे चला देंगे, ठीक है। और ये काम अब हमें पता कैसे चलेगा, तो बच्चों इसके लिए हमें बहुत प्रैक्टिस करेंगे और मैं करवाऊँगा भी आप लोगों को और समझाऊँगा कि किस तरीके से आप लेट कर सकते हो। अब देखो इसी चीज को ले लो, इस क्वेश्चन को मैं आपके ऊपर डाल देता हूँ, मान लो आपकी निजी जिंदगी पे डाल देते हैं, ठीक है। जैसे भाई आपको आपके घर पे मेहमान आए और आपको भाई सौ रुपए का नोट देके चले गए, आप हो गए खुश, ठीक है, आपको पता है आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, क्यों भाई सौ रुपए मिल गए। अब भाई आप सौ रुपए लेके गए, आपने भाई आपको दो चीजें खरीदनी है, आपको दो चीजें खरीदनी है, आपने कहा कि यार सौ रुपए आ गए, दो चीजें खरीदनी, चल खरीद लेते हैं। तो उसने आपको पता है कि दोनों चीजों को मिला के सौ रुपए ही खर्च होंगे। आपको ये पता है कि भाई आपके मेहमान ने आपको सौ रुपए दिए हैं और दो चीजें आपको कोई खरीदनी है और दोनों चीजें खरीदने के बाद आपके पूरे सौ रुपए खत्म हो जाएँगे, ये बात आपको पता है। तो अगर सीधी सी बात है, अगर मान लो आपको एक रजिस्टर और एक पेन लेना है, ठीक है, महँगा वाला पेन ले रहे हो आप सत्तर अस्सी रुपए वाला और बीस वाला रजिस्टर ले रहे हो, तो अगर आपने भाई रजिस्टर बीस रुपए का ले लिया तो पेन कितने का है? तुरंत बोलोगे आप एट्टी का है। कैसे पता लगाया? टोटल अमाउंट क्या था? हंड्रेड, रजिस्टर कितने का हुआ? बीस का, तो भाई पेन महँगा वाला कितने का पड़ गया आपको? एट्टी का। यानी आपने क्या किया, हंड्रेड में से ट्वेंटी माइनस कर दिया, एट्टी आपके पास। इसका मतलब आपने उस थिंकिंग को आराम से देख लिया कि कितने आपके पास हैं, कितने आपने खर्च किए और कितने आपके पास बचे, ये सब पता चल गया। तो बच्चों अब यहाँ पर आ जाओ। हाँ जी, सबसे पहली बात, शेफाली ने मार्क्स मैथ में कितने लिए हमें नहीं पता, टोटल कितने पता है, तो भाई इंग्लिश में कितने वो भी नहीं पता। तो अब एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, अगर तीस मार्क्स का एग्जाम है, अगर मान लो उसके मैथ में नंबर बीस होंगे तो इंग्लिश में कितने होंगे? दस। तो चलो ये तो हमारा तुक्का मार, हमने तुक्का मारा, तो क्या पेपर में भी तुक्का मारेंगे? नहीं। पेपर में क्या करेंगे, सीधी सी बात है, हमने क्या देखा कि जब हमें टोटल दिया हो और जब हमें एक की वैल्यू पता हो तो दूसरे की वैल्यू कैसे निकालते हैं? टोटल में से पहले वाला माइनस करके। फिर से समझेंगे इस बात को, अगर हमें टोटल रुपीस पता हो और एक, एक प्रोडक्ट की वैल्यू पता हो तो दूसरे की कैसे निकालते हैं? टोटल में से पहले वाला माइनस करके। समझ गए बात? तो बस देखो, Shefali, सेफा, let, let the Shefali, let Shefali Shefali obtains marks in maths. माना शेफाली ने मैथ में मार्क्स लिए, कितने बच्चों? एक्स मार्क्स। कितने लिए? X marks. And so, so she obtains, she obtains, अरे हिंदी में भी तो लिख दूं, माना शेफाली ने गणित में अंक प्राप्त किए, अंक प्राप्त किए, कितने अंक प्राप्त किए? X. So she obtain marks, marks in English. तो बच्चों अब एक, एक बात बताओ, इंग्लिश में कितने मार्क्स, इंग्लिश में कितने मार्क्स लेट करूं मैं? अरे भाई टोटल मार्क्स कितने थे? थर्टी। एक का मुझे पता चल गया मैथ का, कितने मैथ में? एक्स। तो इंग्लिश में कितने बचे? थर्टी माइनस एक्स। कितने बचे? थर्टी माइनस एक्स। पल्ले पड़ गई बात, टोटल पता ही था, मैथ का लेट कर लिया तो इंग्लिश का क्या आ जाएगा? टोटल माइनस एक्स। ठीक है, इस प्रकार, इस प्रकार वह, वह अंग्रेजी में, अंग्रेजी में अंक प्राप्त करती है, अंक प्राप्त करती है, करती है। कितने अंक प्राप्त करती है? तीस minus x. Now according to question, according to question क्या बोला उसने? क्वेश्चन में क्या बोला उसने कि अगर, अगर मैथ में दो मार्क्स ज्यादा ले ले, हाँ भाई अभी मैथ में मार्क्स कितने? एक्स, लेकिन वो कह रही है कि अगर मेरे मैथ में दो मार्क्स ज्यादा आ जाएँगे तो भाई दो मार्क्स ज्यादा आ जाएँगे तो मार्क्स कितने हो जाएँगे? एक्स प्लस टू, यही होगा। और कह रही कि अगर इंग्लिश में तीन मार्क, तीन मार्क्स कम हो जाए तो अभी इंग्लिश में कितने मार्क्स हैं? अभी इंग्लिश में इतने मार्क्स हैं, अभी इंग्लिश में मार्क्स कितने हैं? थर्टी माइनस एक्स। और इसमें भी वो क्या कह रही है कि तीन मार्क्स कम हो जाए, तो लो जी इसमें से तीन मार्क्स कम कर देंगे। और फिर कह रही है कि मैथ के मार्क्स का और इंग्लिश के मार्क्स का मल्टीपल किसके बराबर है? टू हंड्रेड टेन के बराबर है। किसके बराबर है? टू हंड्रेड टेन के बराबर है। बस जी अब कह रहा है कि बताओ इंग्लिश में मैथ मार्क्स कितने, मैथ में कितने, तो ठीक है जी कर देते हैं सॉल्व। तीस में से तीन गया, सत्ताईस माइनस एक्स बराबर दो सौ दस। फैक्टर बनाओ, सत्ताईस एक्स, उससे करो माइनस का एक्स स्क्वायर, इससे करो सत्ताईस दूनी चौवन, दो से करो माइनस का दो एक्स बराबर दो सौ दस। सबको उठा के उस तरफ ले जाओ, माइनस का एक्स स्क्वायर वहाँ जाके प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस का सत्ताईस वहाँ जाके माइनस का सत्ताईस, माइनस का दो वहाँ जाके प्लस का दो, प्लस का चौवन वहाँ जाके माइनस का चौवन, और दो सौ दस तो था ही प्लस का। अब इसको सही से लिख देंगे, एक्स स्क्वायर सत्ताईस में से दो गया पच्चीस एक्स, दो सौ दस में से चौवन गया कितना बचेगा?
बोलो भाई, 50 माइनस करेंगे तो बचा 260 और 256, 156, कितना बचा 156 प्लस का बराबर जीरो, बराबर जीरो। चलो भाई फैक्टर बनाए, फैक्टर बनाए इसके, देख लो 210 में से 54 गए, 10 में से 4 गए 6 और ये 5 5 1, हाँ 156, ठीक है ठीक है। चलो फैक्टर बनाओ बच्चों, इसके आगे 1, इसके आगे 156, मल्टीपल करो, 156 का फैक्टर बनाओ, 2 से काटोगे 7 8, 2 से काटोगे 3 9, 3 से काटोगे 13, 13 1, हमें क्या चाहिए 25। हाँ भाई तो तीन दो दूनी चार तिया बारह, बारह और तेरह कितने होते हैं 25 ही होते हैं। हाँ भाई, लेकिन 12 अलग है 13 अलग है, इनको ऐड करने पे 25 आता है, लेकिन बच्चे पच्चीस मेरे को चाहिए कैसा, माइनस, तो दोनों के दोनों कैसे लेंगे माइनस, एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स या तेरह एक्स माइनस बारह एक्स। और क्या मैं 156 को 12 गुना 13 लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, अभी अभी फैक्टर बनाया है। इन दोनों में कॉमन क्या है, एक्स माइनस तेरह, इन दोनों में कॉमन क्या लूंगा, माइनस का 12, क्यों? क्योंकि x मुझे प्लस का चाहिए और 13 मुझे माइनस का चाहिए, तो x minus तेरह एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, x minus तेरह को जीरो के बराबर, x minus बारह को जीरो के बराबर, ठीक है। हाँ तो क्या बन गया ये, x बराबर तेरह और x बराबर बारह, ठीक है। अब देखना है कि भाई क्या क्या है। भाई देखो x है मैथ, कौन है, x है मैथ, तो लो अब यहां पे करेंगे if, if, अब यहां पे लिखेंगे if, यदि, यदि, क्योंकि x की दो वैल्यू आई है इसलिए ऐसा करना पड़ रहा है। If x is equal to thirteen, तो x यानी कि maths, in maths, in maths x बराबर तेरह, यदि गणित में, गणित में, गणित में, गणित कितना है भाई, x है, अगर गणित में तेरह है तो इन इंग्लिश, इंग्लिश में कितना होगा जल्दी बता दो, इंग्लिश में कितना होगा, थर्टी माइनस एक्स, सही बात है, तो थर्टी माइनस तेरह तो कितना आएगा सत्रह, ठीक है। अंग्रेजी में, अंग्रेजी में, अंग्रेजी में अगर बच्चों मैथ में तेरह है तो इंग्लिश में कितना होगा सत्रह, और इफ यदि, हाँ जी, यदि इन मैथ्स अगर गणित में कितने हैं बारह, अगर गणित में कितने हैं बारह, अगर बच्चों गणित में है बारह तो इन इंग्लिश, इंग्लिश में कितने होंगे जल्दी बता दो, थर्टी माइनस एक्स मतलब तीस माइनस बारह बराबर कितने आएंगे जल्दी बोलो, अट्ठारह। तो यानी अंग्रेजी में, अंग्रेजी में। तो अंग्रेजी में कितने आएँगे बच्चे? 18। तो यानी इसमें हमारे पास दो कंडीशन बनी, दो आंसर, दो आंसर बने। क्या आंसर बन गया? अगर मैथ में 13 है तो इंग्लिश में 17 होंगे, और अगर मैथ में 12 है तो इंग्लिश में 18 होंगे। ठीक है, चलो जल्दी नोट करो फटाफट, इसे नोट करो इसको। समझ में आ रहा है ना बच्चों सभी को? कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी बच्चे को। एक एक चीज, एक एक पॉइंट पकड़ के चल रहे हैं हम लोग। और ये सारी चीजें वैसे भी आप लोगों को मैं कम से कम, अ, सेकंड चैप्टर में 10 से 12 बार करवा चुका हूं, और अभी इस चैप्टर में तो पता नहीं कितनी बार हमने कर लिया। हम्म। डाउट, कोई डाउट हो तो बताना भाई, ठीक है, मुझे जरूर MESSAGE करना। किसी को फैक्टर बनाने में डाउट हो तो भाई इसका मतलब यह है कि वो बच्चे प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, तो कृपया करके प्लीज कोई बच्चा फैक्टर करने की प्रैक्टिस ना छोड़े, ठीक है, प्रैक्टिस करते रहे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हाँ जी बच्चों, अगला क्वेश्चन देखते हैं पहले। अब क्या बोला है क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है the diagonal of a rectangle, देखो क्या लिखा हुआ है, the diagonal of a rectangular field, field is 60 metre more than the shorter side. If the longer side is 30 meter more than the shorter sides, find the sides of field. कितना बेकार नकली क्वेश्चन है, एक नंबर। हम्म, बहुत बेकार क्वेश्चन है, लेकिन करेंगे, बेकार है तो क्या हुआ, करने सारे क्वेश्चन है। चलो देखो, ठीक है, ये देखो बच्चों, क्वेश्चन में लिखा है कि बच्चों एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगुलर फील्ड है, ठीक है जी, हमने बना दिया, ठीक है। अब देखो क्या कह रहा है, कह रहा है जो इसका डायगोनल है ना, डायगोनल, बच्चों ये होता है डायगोनल, हिंदी में इसे कहते हैं विकर्ण। क्या कहते हैं? विकर्ण। कह रहे बच्चों जो इसका डायगोनल है वो सबसे छोटी वाली साइड से 60 ज्यादा है, 60 मीटर ज्यादा है, और जो इसकी लंबी वाली साइड है, लॉन्गेस्ट साइड, लॉन्गर साइड है, वो 30 मीटर ज्यादा है शॉर्टेस्ट से, यानी जो छोटी वाली से। तो बताओ फील्ड क्या है? सबसे छोटी आपको कौन सी दिख रही है? ये वाली। इधर देख लो बच्चों, सभी सभी अपना ध्यान इधर देखेंगे। सबसे छोटी साइड आपको कौन सी दिख रही है? ये। तो जो सबसे छोटी दिखे उसे मान लो एक्स मीटर। क्या मान लो? X metre. अब इसने क्या बोला है, जो जो इसने बोला वो वो करो। इसने बोला है कि ये जो डायगोनल है ना, डायगोनल, ये छोटी वाली से 60 ज्यादा है। छोटी वाली से क्या ज्यादा है? 60 ज्यादा है। तो लो जी, छोटी वाली एक्स है और 60 ज्यादा है, इतने मीटर। सही बात है। अब कह रहा है कि ये जो बड़ी वाली लेंथ है ना, बड़ी वाली लेंथ, वो इससे 30 ज्यादा है, तो यानी कि x से कितना ज्यादा है? 30 ज्यादा है। तो लो जी x प्लस थर्टी मीटर। अब अगर आप रेक्टेंगुलर फील्ड को देख रहे हैं तो क्या ये एक पाइथागोरस लगाता हुआ दिख रहा है आपको? हाँ कि ना? पाइथागोरस क्या होता है बच्चों? हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हिंदी में कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस क्या भाई, प्लस किसका, लंब का स्क्वायर। तो ये सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ रखा है। तो बस यहाँ पे लेट करेंगे, let the shortest side is, shortest side of क्या बोला, रेक्टेंगुलर फील्ड बोला है, हाँ जी, of rectangular field, of rectangular field, rectangular field कितना मान, कितना माना हमने, एक्स मीटर माना। आयताकार खेत की सबसे छोटी भुजा, छोटी भुजा तो कितनी है भाई, एक्स मीटर। ठीक है, अब क्या है, now according to question, according to question the longer side, the longer side of rectangular field, हाँ जी रेक्टेंगुलर फील्ड भाई, लॉन्गर साइड, लॉन्गर साइड कितने की है, x प्लस थर्टी मीटर। प्रश्नानुसार आयताकार खेत की लंबी भुजा, की लंबी भुजा कितनी है, की आ गई, x plus thirty. Now, now the longest, the longest side of rectangular, यानी लॉन्गेस्ट नहीं बोला उसने, उसने डायगोनल बोला है, ठीक है। The length of diagonal, diagonal of rectangular field, of rectangular field is कितना बच्चों, x प्लस सिक्सटी मीटर। कितना है, x प्लस सिक्सटी मीटर, ठीक है। आयताकार, आयताकार खेत का, आयताकार खेत का, आयताकार खेत के विकर्ण की लंबाई, विकर्ण की लंबाई। कोई दिक्कत किसी बच्चे को? नाउ अब याद रखना बच्चों कि जो विकर्ण वाला सीन होता है ना, ये हमेशा इसमें पाइथागोरस यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है? पाइथागोरस। तो यहां लिखेंगे यूजिंग पाइथागोरस, पाइथागोरस, ठीक है, पाइथागोरस। पाइथागोरस प्रमेय प्रयोग करने पर, हिंदी में क्या लिखेंगे? पाइथागोरस प्रमेय प्रयोग करने पर। तो क्या होता है बच्चों, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हिंदी में क्या लिखेंगे? हिंदी में क्या लिखेंगे? हाँ भाई, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस में लंब का स्क्वायर। तो भाई हाइपोटेनियस कौन होता है? सबसे लंबा, x प्लस सिक्सटी का स्क्वायर। बेस क्या होता है? बेस भाई जो इसके साथ ऐसे टिका हुआ होता है, तो x प्लस क्या हो जाएगा, थर्टी का होल स्क्वायर। और p कितना है, परपेंडिकुलर कितना है, ठीक है, परपेंडिकुलर कितना है, ये हो गया भाई आपका x का स्क्वायर। चलो अब सॉल्व करते हैं इसे। बच्चों ये मत कहना कि क्या हमें ये सब लिखने की जरूरत है, तो बच्चों अगर नहीं लिखोगे ना वर्ड प्रॉब्लम में ये सब, तो आधे नंबर तो वहीं निपटा देंगे वो। तो वर्ड प्रॉब्लम में ये लिखना बहुत जरूरी है। कुछ बच्चे अपने मतलब चालाकी दिखाते हैं और ये सब लिख के नहीं आते, कहते हैं अरे हमें तो आंसर आता है, हम तो फटाफट वो लिख देंगे। तो भाई फटाफट में फिर फटाफट नंबर आएंगे। हाँ जी, तो x प्लस सिक्सटी का होल स्क्वायर क्या फॉर्मूला लगाऊंगा, a प्लस बी का होल स्क्वायर। तो x का स्क्वायर प्लस सिक्सटी का square plus two A B बराबर प्लस, हाँ बराबर। अब क्या है, x प्लस थर्टी का whole square, x square plus thirty का square plus two A B plus x square plus x square. तो हाँ जी, एक्स स्क्वायर प्लस सिक्सटी का कितना होगा, छह का छत्तीस डबल जीरो, इसका one twenty x, x square, thirty का nine hundred, sixty x plus x square plus x square, यही है ना बच्चों। चलो जो कटे काटो, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, अब कुछ तो नहीं कट रहा, इन दोनों को उठा के वहां ले जाओ। तो ये इसको सही से लिखो, x square plus sixty x plus nine hundred, ये प्लस की चीज इधर आके माइनस का सिक्स थर्टी सिक्स माइनस का वन ट्वेंटी एक्स। अब सही से लिख लो इसको, एक्स स्क्वायर वन ट्वेंटी में सिक्सटी गया माइनस का सिक्सटी एक्स, छत्तीस सौ में से नौ सौ गया माइनस का सत्ताईस सौ बराबर जीरो। क्या करेंगे, फैक्टर बनाएंगे, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, बनाओ फैक्टर सत्ताईस सौ से, बनाओ फैक्टर बच्चों, दो से एक तीन पांच जीरो, दो से छह सात पांच, तीन से दो ती-, अ, दो दो पांच, फिर तीन से सात पांच, फिर तीन से दो पांच, फिर पांच से पांच पांच, फिर पांच से एक। बन गया। मुझे बीच में कितना चाहिए बच्चों? सिक्सटी। क्या चाहिए मुझे? सिक्सटी। तो कैसे लाएंगे जल्दी बताओ, कैसे लाएंगे? दो दूनी चार, ठीक है, चार पंजे बीस, बीस तिया क्या बन जाएगा? अ, बीस तिया साठ, और साठ तिया नहीं भाई ये तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, पचम पच्चीस, पच्चीस तिया पिछहत्तर, ठीक है, और फिर ये क्या बन जाएगा? तीन तिया नौ दूनी अठारह दूनी छत्तीस, नहीं नहीं बन रहा भाई, साठ नहीं बन रहा, नब्बे और तीस बन जाना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है। हाँ नब्बे और तीस, ठीक है, नब्बे और तीस बनेगा। देखो बच्चों कैसे बनेगा, हाँ जी इधर देखेंगे, फाइव टू जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, थर्टी थ्री जा बोलो भाई नाइन्टी, ये हो गया। अब देखो अब क्या बनेगा, अब कौन कौन बच गए, फाइव थ्री और टू बच गए, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा बताओ थर्टी। तो देखो मुझे क्या चाहिए, माइनस का सिक्सटी, तो नाइन्टी माइनस का और थर्टी प्लस का ले लूं तो माइनस का सिक्सटी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बस बन गया factor, x square minus ninety x plus thirty x. और क्या मैं इस सत्ताईस सौ को नाइन्टी इंटू थर्टी लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल। एक्स कॉमन लिया x minus ninety, thirty common लिया एक्स माइनस नाइन्टी बराबर जीरो, तो x minus ninety x plus thirty बराबर जीरो, तो एक्स माइनस नाइन्टी को जीरो के बराबर और एक्स प्लस थर्टी को जीरो के बराबर, माइनस नाइन्टी इधर आके प्लस, प्लस थर्टी इधर आके माइनस। अब देखो ये माइनस थर्टी तो हो ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि x कौन है? x है शॉर्टेस्ट साइड। शॉर्टेस्ट साइड मतलब क्या? लेंथ। भाई साइड कभी क्या माइनस में हो सकती है? नहीं हो सकती। साइड कभी भी क्या नहीं हो सकती? माइनस में नहीं हो सकती। इसलिए सबसे छोटी साइड कितनी आ गई? नाइन्टी। लिखेंगे now, now the shortest side, now the shortest side is, हाँ भाई कितने आ गया? नाइन्टी मीटर। सबसे छोटी भुजा, सबसे छोटी भुजा कितने आ गई? नाइन्टी। अब बोलेगा लॉन्गर साइड, तो क्या करोगे? नाइन्टी प्लस थर्टी वन ट्वेंटी, ठीक है, वन ट्वेंटी मीटर, ये भी यहां पे लिख देना, ठीक है। फिर क्या पूछेगा? डायगोनल की लेंथ, लेंथ ऑफ डायगोनल, हाँ भाई नाइन्टी प्लस सिक्सटी कितना हो जाएगा? वन फिफ्टी मीटर। कितना हो जाएगा? वन फिफ्टी मीटर। तो वो लाइन भी यहां पर लिख देना। सभी बच्चों को क्लियर हो गया? फटाफट नोट करो, नोट करो फटाफट। कोई डाउट इसमें?
अब है क्वेश्चन नंबर सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन। अरे बड़े भयंकर भयंकर क्वेश्चन है बच्चों। तो आज मैंने तुम्हें कितने क्वेश्चन इतने करा दिए, चलो ठीक है। अब बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में कराऊँगा, सारे क्वेश्चन बड़े बड़े हैं, ठीक है। आपको करने के लिए दे रहा हूं मैं क्वेश्चन नंबर इलेवन और क्वेश्चन नंबर एट, ये करके लेकर आना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट और इलेवन आपको दे रहा हूं, क्वेश्चन नंबर एट और इलेवन, ये दो क्वेश्चन आप करके लेकर आना फोर पॉइंट थ्री में से। फोर पॉइंट थ्री है, टू है, हाँ थ्री है। फोर पॉइंट थ्री में से बच्चों क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोग करके लेकर आना, ठीक है। आज मैं आज यानी आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूँ, ठीक है। और इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो बात समझ में आना है मुझे MESSAGE कर देना, फिर देख लेंगे उसे, ठीक है। चलो।